नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, छत में crack आना एक बहुत ही कॉमन चीज़ है। अधिकांश लोगों के मुंह से आपने सुना होगा छत में crack आ गया है। एक बार दोस्तों छत में crack आ गया, पूरी ज़िंदगी आप परेशान हो जाइए। जब तक उसके ऊपर दूसरा फ्लोर आप नहीं बनवा लेते हैं दोस्तों, आपको चैन का सांस नहीं मिलता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ढलाई के तुरंत बाद ऐसा कौन सा चीज़ करना है जिससे आपके छत में कभी भी crack नहीं आए। सबसे पहले दोस्तों आप देखेंगे जब ढलाई हो जाए, ढलाई होने के 16 से 24 घंटे के बाद में आप देखेंगे कि सरफेस जब लगे आपको कि बिल्कुल सूख चुका है, तो उसको चेक करने का भी तरीका है दोस्तों। इसको हाथ से इस तरीके से रब कीजिए, रगड़िए। अगर दोस्तों इस पे मार्क यानी कि चिन्ह नहीं हो रहा आपके उंगली का, मतलब कि आप समझ जाइए कि छत हमारा अगले प्रोसेस के लिए तैयार है। और अगला प्रोसेस क्या होता है दोस्तों कि आप सीमेंट का जो घोल है, जो मीडियम घोल है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है दोस्तों, उस घोल को क्या करना है कि दोस्तों झाड़ू के सहारे पूरे छत पे फैला देना है। घोल में ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जो आपने वाटर प्रूफिंग के लिए केमिकल जो इस्तेमाल किया था, फिर से अगेन आपको घोल में डाल करके इस तरीके से दोस्तों क्या करना है कि झाड़ू की मदद से पूरे छत पे इवन तरीके से दोस्तों, मतलब बराबर तरीके से बिल्कुल फैला दीजिए। और उसके बाद दोस्तों फिर से 12 घंटा छोड़ दीजिए उसको सूखने के लिए, और फिर से दोस्तों आप रब कीजिए, ठीक है। रब मतलब रगड़िए दोस्तों। अगर रगड़ने के बाद में फिर से मार्क नहीं आ रहा है हाथ का, तो समझ लीजिएगा कि फिर से अगेन ये अगले प्रोसेस के लिए तैयार है। और उसके बाद क्या करना है दोस्तों, आप अपने छत पे क्यारी बनवा लें, दो इंच मोटा दोस्तों आप देख सकते हैं जिस तरीके से सीमेंट सैंड का मोटार का क्यारी बनवा लें, ठीक है। और सीमेंट बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है। क्यारी आप देख सकते हैं दोस्तों बनाया गया है। और क्यारी से फ़ायदा ये होता है कि जब इस पर आप पानी डालेंगे दोस्तों, तो पानी क्या होता है कि अपने जगह पे टिका हुआ रहता है। यही वो क्यारी है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं पूरे छत में इस तरीके से क्यारी बनाया हुआ है। इस प्रोसेस को पॉन्डिंग कहते हैं टेक्निकल टर्म में। देख सकते हैं दोस्तों छत पे बिल्कुल पानी लगाया जा रहा है मोटर की मदद से। क्यारी का फ़ायदा ये होता है दोस्तों, आप देख सकते हैं एक तरफ जो छत है वो बिल्कुल गड्ढा है, मतलब ढाल किया हुआ है, दूसरे तरफ छत में पानी नहीं रुक रहा है। इसी को दोस्तों रजिस्ट करने के लिए जो है वो क्यारी बनाया जाता है ताकि बिल्कुल बराबर तरीके से हमारा पानी जो है वो लग जाए। अब इसको बीच से एक बार फिर से पार्टीशन किया जाएगा, बांटा जाएगा और तब पानी पूरे छत में लगा लीजिए दोस्तों। crack आने की समस्या आपको पूरी ज़िंदगी नहीं आएगी। साथ ही साथ क्यूरिंग आप बहुत सही तरीके से कीजिए ताकि अपना जो सीमेंट है वो सही स्ट्रेंथ ले पाए। लगातार 10 दिन तक क्यूरिंग करना बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद।